आज हम modulus versus square root function पढ़ेंगे। लास्ट क्लास में हमने Modulus Function पढ़ा था। आपको मैंने उसके ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस भी कराए थे जो कि आपकी बोर्ड और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। आज आपको मैं Square Root के अंदर जहाँ जहाँ Modulus आता है उस टाइप के क्वेश्चंस कराऊंगा, और कुछ मिसकंसेप्शंस बच्चों के बीच में है, अंडर रूट के अंदर रियल नंबर आता है, वेरिएबल आता है, उसको लेके उसको क्लियर करूंगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला कंफ्यूजिंग पार्ट बहुत से बच्चों के लिए ये होता है कि जब भी वो अंडर रूट में कुछ नंबर लिखते हैं, जैसे मैंने लिखा अंडर रूट फोर, इसको वो लिख देते हैं प्लस माइनस ऑफ टू। ये गलती आज भी होती है। देखिए, हमेशा आप ध्यान रखिए, Square Root Function जो है आपका वो हमेशा greater than equals to zero होता है, ठीक। और यहाँ पर आप देखिए फोर, ये क्या है, कांस्टेंट है। तो जब भी आप किसी कांस्टेंट का रूट लेते हैं, अगर वो कांस्टेंट पॉजिटिव है तो आपको हमेशा पॉजिटिव वैल्यू ही मिलेगी। तो इसका आंसर क्या होगा, ओनली प्लस टू, ठीक। ये आप ध्यान रखिएगा। अंडर रूट एक्स स्क्वायर होता है तो ये क्या हो जाता है, प्लस माइनस ऑफ एक्स, पर अंडर रूट टू स्क्वायर होगा तो आपको प्लस टू ही मिलेगा। ये चीज़ का आप खास तौर से ध्यान रखिएगा। अब एक कंडीशन आपके सामने आती है, under root of minus two का स्क्वायर, ये क्या होगा, माइनस टू का square raise to one by two की पावर वन बाय टू। अब यहाँ पे बच्चे क्या करते हैं, इस टू को इस वन बाय टू से कैंसिल आउट कर देते हैं। माइनस टू या two into one by two, ये दोनों कैंसिल, तो माइनस टू की पावर वन मतलब माइनस टू। ये भी गलत है। आप हमेशा ध्यान रखिए, PEMDAS, parenthesis, exponent, multiplication, division, addition, subtraction, जो कि आप प्राइमरी क्लास में पढ़ते आए हैं, उसके हिसाब से पहले आपका अंदर वाला ब्रैकेट ये सॉल्व होगा। इधर क्या था, माइनस टू, तो पी फॉर पैरेंथेसिस पेमदास में, उसके बाद एक्सपोनेंट ये क्या है, टू। तो पहले आप क्या करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा फोर, फिर फोर की पावर वन बाय टू या फिर रूट फोर, तो ये आपको मिलेगा टू। तो टू इसका करेक्ट आंसर है। इस चीज़ का प्लीज़ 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 खास तौर से ध्यान रखिएगा। आपको ऐसे क्वेश्चंस नहीं आएंगे, इसके अंदर आपको क्वेश्चंस जो आएंगे उसमें रहेगा modulus x square plus modulus x like this, इसकी रेंज निकालिए, डोमेन निकालिए, पर आपको इसका बेसिक क्लियर होना चाहिए, ठीक। I hope आपको बात समझ में आ गई होगी। अब हम आते हैं इस चीज़ पे, under root x square is equals to plus minus of x, ये कैसे होता है। देखिए यहाँ पर आपका एक्स क्या है, एक वेरिएबल है। वेरिएबल की वैल्यू क्या है ये हम नहीं जानते हैं। कांस्टेंट अगर होता तो डेफिनेटली पॉजिटिव होता। आप वेरिएबल कह लीजिए, लिटरल कह लीजिए, ये वो चीज़ है जिसकी वैल्यू फिक्स नहीं होती है। तो आपका अंडर रूट एक्स स्क्वायर क्या होता है, Modulus एक्स। अब Modulus एक्स ये आपको पता ही है, एक्स, इसीलिए इन दोनों को देखकर ये हो जाता है plus minus of x in case of variables. इसका भी आप खास तौर से ध्यान रखिएगा, ठीक। अब इसके ऊपर बेस्ड हम कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं।
चलिए, आपका पहला क्वेश्चन है इसमें, prove that under root x square plus two x plus one minus under root x square minus two x plus one is equals to, आपके पास तीन वैल्यूज हैं, minus two when x is less than minus one, two x when x is greater than equals to minus one less than equals to one and two when x is greater than one. ठीक है, इसको हम देख लेते हैं। ये क्वेश्चन आपका, आप याद कीजिए, redefine the function given by this, उस टाइप का है, जहाँ पर आपके पास मोड था जिसको आपने ब्रेक करके इस तरह से वैल्यूज ऑब्टेन करी थी। इसमें भी आपको ऐसे करना है। आप देखिए, आपको एल एच एस में दिया है under root x square plus two x plus one, ये क्या हो जाएगा आपका under root x plus one का whole square, no doubt, a square plus b square plus two a b. उसी तरह से यहाँ पे माइनस अंडर रूट ये आपका हो जाएगा एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, यहाँ पे बस माइनस टू एक्स है, इस वजह से माइनस साइन बीच में आ गया। अब इधर आपको वेरिएबल मिल रहा है, तो ये क्या लिखा हुआ है आपका modulus x plus one minus modulus x minus one. ठीक, कांस्टेंट होता तो पॉजिटिव होता, यहाँ पर वेरिएबल है इसलिए आपको मोड लगाना पड़ेगा, या तो ये नेगेटिव होगा या तो पॉजिटिव होगा। अब आप देखिए, इसमें आपके पास दो जगह मोड है, दोनों की अलग अलग वैल्यूज होगी। Mod of x plus one आपका होगा एक्स प्लस वन और minus of x plus one. X plus one किस केस में, when x plus one is greater than equals to zero, जैसा आप करते आए हैं मॉड एक्स में, x is greater than equals to zero पे एक्स और x is less than zero पे माइनस एक्स। ठीक, तो x is greater than equals to minus one पे ये आपको मिल रहा है प्लस एक्स प्लस वन। उसी तरह से ये x plus one is less than zero, मतलब x is less than minus one पे आपको मिल रहा है minus of x plus one. ठीक, अब आप ये सब ना कीजिए, सबसे सिंपल तरीका इसका, आपको ये सब ना लिखना पड़े, वो ये है कि आप एक नंबर लाइन ड्रॉ कर लीजिए। मैंने यहाँ पे एक नंबर लाइन ड्रॉ करी, यहाँ पर आपको माइनस वन और वन मिलता greater than equal to zero पे, तो इधर आप माइनस वन और वन मार्क कर लीजिए, इधर आपका माइनस इन्फिनिटी, इधर आपका इन्फिनिटी। अब आप देखिए ये दोनों नेगेटिव होंगे अगर आप कोई सी वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन के बीच में पिक करेंगे, या मुझे बोलना चाहिए मोड के अंदर आने वाली वैल्यू नेगेटिव होगी अगर आप माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन के बीच की वैल्यू तय करेंगे। ठीक, क्योंकि आपका x माइनस वन मोड वाला minus of x minus one होता if x minus one is less than zero, मतलब x is less than one, तो x is less than one पे ही आपको अगर ये नेगेटिव मिल रहा है तो लेस देन माइनस वन पे तो निश्चित ही नेगेटिव ही मिलेगा, और इसका भी हमने देख लिया है।
ये नेगेटिव मिलता when x is less than minus one, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे आप देख लीजिए क्वेश्चन के मुताबिक लेस देन माइनस वन पे माइनस टू के बराबर मिल जाएंगे। ये आपको मिल जाएगा minus of x plus one और ये minus of minus x minus one if x is less than minus one. देख लीजिए आप, minus minus plus x minus x zero minus one minus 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 तीन बार मतलब माइनस टू। ठीक, आपकी पहली चीज़ प्रूव हो गई। सबसे सिंपल मेथड है आपका नंबर लाइन का। Then दूसरा इन्होंने क्या बोला है, x is less than equals to one greater than equals to minus one. यहाँ देख लेते हैं हम, मतलब सीधी सी बात इन दोनों के बीच में और इन दोनों पे भी आप ले सकते हो। अब आप देखिए यहाँ पे आपका जो ये है x प्लस वन, ये पॉजिटिव होता if x plus one is greater than zero, मतलब x is greater than minus one. ठीक है, तो इनके बीच में क्या है, ऐसी वैल्यू जो कि माइनस वन से बड़ी है वन से छोटी है, तो यहाँ पर आपका x प्लस वन जो है ये पॉजिटिव आएगा और x माइनस वन नेगेटिव आएगा। ठीक, क्योंकि x माइनस वन अभी हमने देखा ये नेगेटिव होता है when x is less than one, तो ये आपको मिल गया प्लस x प्लस वन और ये वापस से वही minus of minus x minus one. ठीक, then उसके बाद x is greater than one, इसमें तो दोनों पॉजिटिव मिलेंगे। आपको यहाँ बीच में x प्लस वन पॉजिटिव मिल रहा था और x माइनस वन वन से बड़ी वैल्यू पे पॉजिटिव मिल रहा था, तो माइनस वन से बड़ी वैल्यू इधर भी लाया करेगी इधर भी लाया करेगी, नो डाउट। तो ये दोनों क्या हो जाएंगे पॉजिटिव, तो x plus one minus x minus one. ठीक, बहुत ही सिंपल तरीके से ये नंबर लाइन से हो गया। इसको आप ऐसा कर लीजिए। अब ये क्या हो जाएगा आपका, मतलब आपको ये मिल रहा है माइनस टू, ये टू एक्स और ये two. If x is less than minus one, ये आपको प्रूव करना था, हैंस प्रूव। इस क्वेश्चन को आपको एक बार और एक्सप्लेन कर देता हूं मैं। देखिए, सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़, जब भी आपको ऐसा कुछ दिखे under root of x square, x plus one का स्क्वायर, एक्स प्लस ए का स्क्वायर, आप आंख बंद करके इसको लिख दीजिए मॉड ऑफ एक्स। ठीक, ऐसा क्यों होता है ये हम पढ़ चुके हैं। तो मैंने ऐसे ही करा, यहाँ पे मुझे मिल रहा था under root x plus one का स्क्वायर, तो ये क्या हो गया mod of x plus one, under root x minus one का स्क्वायर, तो ये हो गया mod of x minus one. फिर आपने क्या देखा कि नंबर लाइन के मुताबिक इन दोनों की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव अलग अलग इंटरवल पे हो रही है। आपने देखा when x is less than minus one, मतलब यहाँ पे, तो इधर दोनों क्या थे नेगेटिव, तो यहाँ पे ये माइनस एक्स प्लस वन था और माइनस एक्स माइनस वन था।
ठीक। उसके बाद माइनस वन और वन के बीच में आपने क्या देखा, mod of x plus one plus x plus one था, और mod of x minus one एक बार फिर माइनस एक्स माइनस वन था। एट लास्ट वन और इन्फिनिटी के बीच में दोनों पॉजिटिव थे, तो x plus one x minus one, ये सारी वैल्यूज आपने यहाँ पे चढ़ा दी, इनको आपने सॉल्व किया तो माइनस टू, टू एक्स और टू मिल गया। ठीक, अगर आप ऐसा करते mod of x plus one is greater than equal to zero, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाता, लिखना आपको ज़्यादा पड़ता। पर अगर आपको क्वेश्चन कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आता है तो आप इस मेथड से कीजिएगा, इससे फटाफट सॉल्व हो जाएगा। तो आप जो लाना चाह रहे थे वो आपको इजी गोइंग मिल गया। Then इसके बाद है find the range of a part under root three minus mod of x minus one. पहले हम इसको देख लेते हैं, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। आप टारगेट कीजिए Modulus पे, पहले इंटीरियर फिर एक्सटीरियर। ठीक है, तो इंटीरियर अंदर क्या आ रहा है, mod of x minus one. आप जानते हैं ये क्या होता है, always greater than equals to zero. अब इसके आपने आसपास देखा तो आपने क्या पाया कि नेगेटिव साइन यहाँ पर आ रहा है, इसीलिए नेगेटिव साइन हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जैसे आपने नेगेटिव साइन मल्टीप्लाई किया आपकी इनइक्वलिटी रिवर्स हो गई, ये हो गया less than equals to zero. Then इसमें थ्री प्लस हो रहा है तो plus three minus mod of x minus one is less than equals to plus three, या सिंपली थ्री लिख दीजिए तो समझ जाएंगे। ठीक, अब यहाँ पे आपको देखना है कि three minus mod of x minus one is less than equals to three है। ठीक है, अब ये पूरी चीज़ आपकी आ रही है किसके अंदर, Square Root के अंदर। क्योंकि ये रूट के अंदर आ रही है, आप जानते हो root is always greater than equals to zero, तो ये क्या हो जाएगा, three minus mod of x minus one is less than equals to three is greater than equals to zero. ठीक, यहाँ आप लिख दीजिएगा Square Root Function आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए greater than equals to zero. अब आपको रेंज निकालना थी तो आपने इसका अंडर रूट लिया, तो three minus mod of x minus one, तो आसपास वाली वैल्यू क्या हो गई, under root three greater than equals to under root zero, मतलब जीरो। अगर ये आपका था f x is equals to y, तो आप देख लीजिए y less than equals to root three greater than equals to zero, zero root three के बीच में लाया कर रहा है, तो उसकी रेंज क्या हो गई, जीरो कॉमा रूट थ्री। ये इसका आंसर है। Then B part under root four minus under root x square, ये भी इजी है। ये आपका क्या लिखा हुआ है, under root four minus mod of x. ठीक, अंडर रूट एक्स स्क्वायर मतलब मॉड ऑफ एक्स। अब वापस से वही चीज़, mod of x is greater than equals to zero, minus sign multiply किया तो mod of x is less than equals to zero, four को प्लस किया तो four minus mod of x is less than equals to four.
अब क्योंकि आ रहा है अंडर रूट में तो four minus mod of x is less than equals to four greater than equals to zero, जैसा आपका पहला क्वेश्चन था। आपको रेंज फाइंड करनी है, ये पूरा था आपका क्या, इज इक्वल्स टू वाई, तो under root four minus mod x is less than equals to under root four is greater than equals to zero, तो y is less than equals to two is greater than equals to zero. तो रेंज क्या हो गई आपकी, जीरो कॉमा, ये इसका आंसर है। Then find the domain of under root one upon mod of x minus two minus x minus two. ये भी इजी क्वेश्चन है। देखिए आपको डोमेन निकालना है, मतलब x की वो सारी वैल्यूज जिस पे पूरी चीज़ डिफाइंड हो। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आपके डिनोमिनेटर में आपको मिल रहा है mod of x minus two minus x minus two. तो कोशिश आपकी क्या रहे कि mod of x minus two आपको is equals to x minus two ना मिले। क्यों? क्योंकि अगर आपको ये is equals to x minus two मिल जाता है तो आपको क्या मिल जाएगा, ये one upon zero which is not defined. ठीक, तो आपने क्या देखा, आपको mod of x minus two की दो वैल्यूज मिलती है, एक तो एक्स माइनस टू और एक minus of x minus two. X minus two आपको मिलता if x minus two is greater than equals to zero और x is greater than equals to two, इतना आप समझ गए हैं। और ये x is less than two is less than zero, x is less than two. ठीक, तो यहाँ पर आप देखिए x is greater than equals to two पे आपको ये मिल रहा है वन बाय जीरो। आपने x is equals to two put किया तो ये कितना हो जाएगा, one upon zero minus zero, one by zero. आपने x is equals to four put किया तो ये क्या हो जाएगा, one upon mod of four minus two minus four minus two, तो ये क्या हो गया आपका one by zero, not defined. तो ये पूरी चीज़ आपकी डिफाइंड है जब x to से छोटा हो। मान लीजिए मैंने रखा x is equals to one, तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन, तो one upon under root one minus two मतलब माइनस वन, इसका मोड मतलब वन, फिर माइनस इंटू माइनस वन मतलब प्लस वन, ये बराबर डिफाइंड है। ठीक, तो उसका डोमेन क्या हो गया, x belongs to minus infinity comma two, open interval, two से छोटा होना चाहिए, x is less than two greater than equals to minus infinity, बाकी इस वैल्यू पे ये डिफाइंड नहीं है, तो ये इसका आंसर है। Then find the range of under root one minus under root x square minus six x plus nine. ये भी इजी क्वेश्चन है। आप क्या कीजिए, जो अंदर वाला अंडर रूट है उसको आप लिख लीजिए वन माइनस अंडर रूट, ये आपका स्क्वायर है एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर, तो x minus three का होल स्क्वायर। वही चीज़ अंडर रूट से स्क्वायर हट गया तो आपको मिल जाएगा ये one minus modulus x minus three. अब आप देखिए ये है आपका एफ एक्स, या आप कह लीजिए वाई। आपको मैंने इसकी शॉर्ट ट्रिक बताई थी, जब भी आपको रेंज निकालना है अंडर रूट फंक्शन है तो आंख बंद करके लिख दीजिए मिनिमम वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो। अंडर रूट की मिनिमम वैल्यू होती है ज़ीरो। अब यहाँ पर आ रहा है one minus something which is equal to zero greater than zero, तो जब ये पूरा इक्वल टू ज़ीरो होगा तो आपको y की मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी। क्यों? क्योंकि इसके आगे है माइनस साइन। अब ऐसा देखिए mod of x minus three, आप थ्री को ही भूल जाइए, बस आप ये देखिए Modulus है, ये greater than equals to zero है। जब ये is equals to zero होता तो आपको y की मैक्सिमम वैल्यू मिलती जो कि होती वन। बाकी आप इसको जो भी रखिए, आप रख लीजिए mod of x minus three is equals to one, zero point five, आपको y one से छोटा ही मिलेगा, ठीक। और y zero छोटा हो नहीं सकता है, क्यों? क्योंकि ये Square Root Function है। तो ये क्या हो गया, जीरो कॉमा वन, ये मैक्सिमम वैल्यू आपको मिलेगी y की at mod of x minus three is equals to zero, तो उसकी रेंज हो गई जीरो कॉमा वन। ये इसका आंसर है।